दोस्तों, चार जुलाई की Daily MCQs में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनका रिवीजन कर लेंगे। इसके बाद आज के जो प्रश्न हैं उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर जुलाई के सभी महत्वपूर्ण दिवस जो कि एक से लेकर दस जुलाई के बीच में मनाए जाएंगे। एक जुलाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस दिन national doctors day, national chartered accountant day, राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया। दो जुलाई को दो महत्वपूर्ण दिवस, विश्व खेल पत्रकार दिवस और वर्ल्ड यूएफओ डे मनाया गया। आपको याद होगा कि 30 जून को एस्ट्रॉयड डे मनाया गया था। तीन जुलाई को होगा इंटरनेशनल प्लास्टिक बैग फ्री दिवस, छह जुलाई को वर्ल्ड जूनोसिस डे और दस जुलाई को राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस। तो प्रतिदिन हमारे साथ आप इन पॉइंट्स का रिवीजन करेंगे, आपको सारे पॉइंट्स एक साथ रिवाइज हो जाएंगे और बिल्कुल याद हो जाएंगे। तो बने रहिए हमारे साथ और डेली मात्र पाँच से सात मिनट का वीडियो आप बिल्कुल मिस मत किया करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में कुछ राज्यों के नए मुख्य सचिव बनाए गए हैं जो कि बड़े इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि अगर आप यूपी की परीक्षा दे रहे हैं तो मनोज कुमार सिंह जी को याद रखिएगा। मनोज कुमार सिंह ये उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव बने हैं। ओडिशा के जो मुख्य सचिव हैं मनोज आहूजा, इसके अतिरिक्त एक अतिरिक्त मुख्य सचिव बनाए गए हैं निकुंज बिहारी धुल। और महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है सुजाता सोनिक। तो ये प्रश्न automatically important for all states और ऑल एग्जाम्स, तो ये याद रखिएगा। अब आज का क्वेश्चन नंबर वन है कि दो जुलाई को उत्तर प्रदेश के किस जिले में सत्संग में उमड़ी भीड़ में भगदड़ से सौ से अधिक लोग मारे गए? इसका उत्तर है ऑप्शन बी हाथरस में। आपको याद होगा कि दो जुलाई दोपहर ढाई बजे के बीच ये दुर्घटना हुई थी। अस्सी हज़ार लोगों को बुलाने की अनुमति थी, लेकिन पहुंचे थे डेढ़ लाख। इसके बाद ये दुर्घटना हो गई। अगला क्वेश्चन है, लेकिन उसके पहले देख लीजिए ये जो आपका यूपी का मैप है उसमें हाथरस की स्थिति ये है। इसको थोड़ा सा जूम करेंगे तो ये है आपका हाथरस। इसके जो पड़ोसी जनपद हैं उनमें कौन कौन से जनपद हैं, तो ये आपका मथुरा हो गया, अलीगढ़ हो गया, कासगंज हो गया, एटा हो गया, आगरा हो गया और फिरोजाबाद थोड़ा सा दूर है, हालांकि बॉर्डर नहीं सर करता लेकिन पास में ही है, ठीक है। तो ये आप याद रखिए। आगे बढ़ते हैं, बड़े निवेशकों को आकर्षित करने के लिए कौन सा राज्य special investment region act S I R act sir sir act को लागू करेगा? देखो फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है for all the exams in UP. तो सर एक्ट को याद रखिएगा। ये सर एक्ट यानी कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट रीजन एक्ट को लागू किया गया है कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल करेक्ट है। यूपी को 10 खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए सर एक्ट को यूपी कैबिनेट की मंजूरी मिल चुकी है। इस एक्ट को नाम दिया गया है निर्माण, मतलब nodal investment region for manufacturing, निर्माण। इसके तहत उत्तर प्रदेश के चारों भौगोलिक क्षेत्रों में कम से कम चार एस बनाए जाएंगे। और इस तरह का एक्ट अभी भारत के मात्र तीन राज्यों में लागू है। ये तीन राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, कर्नाटक और अब यूपी चौथा राज्य बन गया है सर एक्ट को लागू करने वाला। तो गुजरात, राजस्थान, कर्नाटक और यूपी, ठीक है, इसको आप याद रखिए। यूपी में अवस्थापना और औद्योगिक विकास के प्रमुख सचिव हैं अनिल कुमार सागर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी यूपी हेल्थ डैशबोर्ड में कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो फ्रेंड्स यूपी हेल्थ डैशबोर्ड जून 2024 में मुजफ्फरपुर जिला जो है ये टॉप पर है, जबकि इसमें अगर बात करें प्रयागराज के बारे में तो प्रयागराज बारहवें स्थान पर है। और इसे जारी कौन करता है? तो हर महीने इसे जारी किया जाता है उत्तर प्रदेश के चिकित्सा स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग के द्वारा। हाल ही में किस देश ने दुनिया की सबसे सस्ती टीबी जांच किट जारी की है? मात्र पैंतीस रुपए की एक किट आएगी, उससे कोई भी ये पता कर सकता है कि उसको टीबी है या नहीं है। और ये जो किट है इसको जारी किया गया है भारत में। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। तो महज पैंतीस रुपए की किट से मरीज की लार से डीएनए लेकर टीबी वायरस का पता लगाया जा सकता है। इस खोज का मालिकाना हक आईसीएमआर नई दिल्ली के पास सुरक्षित रहेगा। देखो, जो टीबी होता है ना वो एक वायरस की वजह से होता है, जीवाणु की वजह से नहीं होता है, वायरस की वजह से होता है। इसका नाम होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। भारत में टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है 2025 तक, लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने पूरी दुनिया से टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा है 2030 तक। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, बैटरी और चिप की मांग को ध्यान में रखते हुए चीन पर अत्यधिक निर्भरता को समाप्त करने के लिए भारत किन देशों से लिथियम व अहम खनिज ब्लॉक खरीदेगा? तो फ्रेंड्स, अफ्रीकी देशों से और लैटिन अमेरिकी देशों से भारत लिथियम और अन्य जो खनिज ब्लॉक होते हैं उनको खरीदा जाएगा, ताकि भारत में जो बैटरी की डिमांड हो रही है और जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल वगैरह चल रहे हैं उनकी डिमांड को पूरा किया जा सके। दो बातें याद रखिएगा, खान मंत्रालय की संयुक्त सचिव का नाम वीना कुमारी डर्मल है और हमारे जो खान मंत्री हैं वो हैं जी किशन रेड्डी। ये दो पॉइंट्स याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन भी देखिए, हाल ही में भारत और किस देश के बीच में मैत्री अभ्यास का आयोजन हुआ? तो मैत्री अभ्यास, ठीक है, मैत्री अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में किया गया। अब ऑप्शन बी करेक्ट है इसका। ध्यान दीजिएगा कि भारत जो है वो थाईलैंड के साथ जल सेना, वायुसेना और नौसेना तीनों के साथ अभ्यास करता है। तो ये जो आपका हो गया मैत्री अभ्यास, ये थल सेना के बीच में होता है। एक जुलाई से पंद्रह जुलाई तक इसका तेरहवां संस्करण थाईलैंड में आयोजित किया गया। इसका जो बारहवां संस्करण था ये 2019 में हुआ था उमरोई मेघालय में, और पहली बार इसे 2006 में आयोजित किया गया था। ध्यान दीजिएगा कि जो हमारा जल सेना यानी कि नेवल एक्सरसाइज होता है उसका नाम होता है अयोध्या। तो अयोध्या एक्सरसाइज को इसी साल पहली बार किया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। और जो एयरफोर्स एक्सरसाइज है उसका नाम होता है सैम भारत, ठीक है। तो तीनों एक्सरसाइज के नाम आप लोग याद रखिएगा जो कि हम थाईलैंड के साथ करते हैं, मैत्री अभ्यास, अयोध्या और सैम भारत, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एनटीआर भरोसा पेंशन योजना को शुरू किया है? एनटीआर जैसे ही आए आप बिल्कुल क्लियर हो जाया करिए कि ये आंध्र प्रदेश की योजना है, एनटीआर। तो एनटीआर भरोसा पेंशन योजना को कहाँ पर शुरू किया गया है? तो ऑप्शन ए करेक्ट है, आंध्र प्रदेश। मुख्यमंत्री बने हैं हाल ही में चंद्रबाबू नायडू। लाभार्थियों को व्यक्तिगत रूप से उनके घर पर पेंशन इस योजना के अंतर्गत पहुंचाई जाएगी। किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है? आपको पता ही होगा कि एक पीएम किसान सम्मान निधि योजना है जिसके अंतर्गत किसानों को दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्त सालाना मिलती है। अब दो हज़ार रुपये और मिलेंगे कहाँ पर? तो फ्रेंड्स आपको पता ही है कि हाल ही में राजस्थान के जो मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल शर्मा, उन्होंने मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना घोषित कर दी है जिसमें दो हज़ार रुपये और मिलेंगे। मतलब अब किसानों को राजस्थान में कुल आठ हज़ार रुपये मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने एमएसएमई सहज नामक ऑनलाइन लोन सोल्यूशन को लॉन्च किया है? एमएसएमई सहज ये ऑनलाइन लोन सोल्यूशन है, इसमें एक लाख रुपए तक का लोन आपको आसानी से देगा कौन? SBI, State Bank of India. और हाल ही में एमएसएमई डे मनाया गया था सत्ताईस जून को। हमारे एमएसएमई मिनिस्टर कौन है? जीतन राम मांझी हैं। एसबीआई के नए अध्यक्ष बन गए हैं सी एस शेट्टी, जो कि जगह लेंगे दिनेश कुमार खारा की। हाल ही में लॉस एंजलिस में इंडियन फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया, उसमें किस फिल्म ने ग्रैंड जूरी का अवार्ड जीता है? तो फिल्म का नाम है गर्ल्स विल बी गर्ल्स। ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। इस फिल्म को बनाया किसने है? तो ऋचा चड्ढा और अली फजल ने। राइटर डायरेक्टर हैं सुची तलाती। ठीक है, तो फ्रेंड्स अब आपके लिए आज का एक प्रश्न है जो कि मैंने कल के वीडियो से लिया है। तो प्रश्न होगा कि हाल ही में जेड एस आई की रिपोर्ट के मुताबिक जंतुओं की सबसे ज़्यादा नई प्रजातियां किस राज्य में पाई गई हैं? ये आपके ऑप्शन है। अगर आप नियमित रूप से हमारा जो करंट अफेयर है उसको वॉच कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसका उत्तर आप दे पाएंगे। और करंट अफेयर की पीडीएफ भी प्रति महीने आपको प्रोवाइड की जाती है, तो उसको भी आप लोग ज़रूर पढ़ा करें। करंट अफेयर से हर परीक्षा में बीस से पच्चीस प्रश्न बनते हैं, तो करंट अफेयर को आप इग्नोर करके सफलता की कामना बिल्कुल नहीं कर सकते। तो करंट अफेयर प्रतिदिन पढ़ा करिए और ये जो समय आप देते हैं ये आपका सबसे क्वालिटी टाइम होता है, यकीन मानिए, क्योंकि ये जो आप पाँच से सात मिनट देते हैं इसमें आप बहुत कुछ जानते हैं, बहुत कुछ सीखते हैं। तो इतना समय आपके करियर के लिए अगर आप दे रहे हैं तो ये ज़्यादा नहीं है, कोई किसी के ऊपर एहसान नहीं है, आपका अपने ऊपर एक किया गया उपकार है और इसे बिल्कुल मतलब मिस मत किया करिए। Thank you. वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर आपके सहयोग की अपेक्षा है। धन्यवाद।